तो जैसा कि अपने को पता है अभी RRB JE का एक्जाम आने वाला है ठीक है तो CBT1 अभी में में सायद हो जाए और CBT2 हो सके तीन-चार मेने बाद हो जाए उसके और उसके बाद फिर हमारे सेप्टेंबर अक्टूबर में SSC JE के भी एक्जाम हो जाने चाहिए ठीक है तो यह जो SSJ की बात करें तो हम लोग प्री आराम से निकाल सकते हैं और खास करके अगर हम लोग प्रिवियस येर्स कोस्टन जितने भी हैं अच्छे से कर ले हम लोग जितनी भी टॉपिक से पूछे गए उस टॉपिक से सारा कुछ सारा डीटेल से हम लोग पढ़ ले तो बिलकुल आ आई रिस्पॉंस अच्छा आहे तो फिर मैं और भी और भी कंटीनू करूँगा लेकिन बस इसलिए थोड़ा से डीस्कंटिनू होना पड़ा था तो अभी उस लेक्टर्स के साथ सांथ सांथ वो तो मैंने क्या किया है अब जेक्टिव के लिए अलग से लेक्टर लेक्टर थे मैं उन सारे objective questions को subject wise एक एक करके लाऊंगा है ना और daily basis पर हम लोग उसको करते जाएंगे 10 से 15 questions 20 questions यतनी भी हो पाएंगे ठीक है और सारे को explanation के साथ पढ़ेंगे ठीक है कुछ इस तरीके से कि अगर मालो कोई भी एक च्छाइब करेक्ट होगा ठीक है जो option correct होगा उसको तो देखेंगे यह लोग क्या होता है बाकि जो तीन options हैं उसको भी हम लोग जानेंगे अच्छे से कि यह क्या होता है ताकि अगर उस topic से दुबारा question आये कुछ उस तरीके का तो आप लोग कर सको ठीक है तो कुछ इसी तर जितना response आएगा उतना मैं इस तरीके का और lecture आगे बनाने को थोड़ा मतलब सोचूंगा ठीक है अगर response नहीं मिला तो फिर वही है मुझे भी लगेगा कि किसी को जुरुरत नहीं है तो फिर lectures बनेंगे नहीं ठीक है तो अगर आप लोग को सही में अगर अच्छा लगे तो हम लोग आज पढ़ेंगे irrigation engineering से irrigation and methods of irrigation ठीक है चली स्टाट करते हैं कोशन देखते हैं एक कैनल designed to irrigate throughout the year is called एक ऐसा कैनल जो कि डिजाइन किया गया है पूरे साल भर सिचाई के लिए पानी अपने को provide करने के लिए है ना उस टेप के कैनल को हम लोग क्या बोलते हैं ठीक है तो यह तो बहुत इजी कोश्चन है परनीड कैनल होगा ठीक है क्या परनीड कैनल है ना अब देखते हैं इसका explanation ठीक है देखिए अब इसमें क्या है सबसे पहला पहले सबसे पहला objective का यह option क्या है सबसे पहला permanent channel एपा परमानेंट सोर्स अब सप्लाइर यानि हिसमें कोई पर्मानेंट सोर् Carmen आता रहता है ठीक है ना बिना रूखे पानी आता रहता है आगे दिखते हैं आप इस आ वेल ग्रेड़ेट चैनल एड प्रोवाइड़ेड विद पर्मानेंट रेगुलेशन एंड डिस्ट्रीब्योसन वाक्स ठीक है यह क्या है यह है एक वेल ग्रेड़ेड यानि कि अच्छे से बनाया ग और जो कि जिसमें की रेगुलेट हम लोग कर सकते हैं यानि कि किसमें कितना फ्लो देना है किसमें कितना फ्लो देना है उसको हम लोग खोल सकते हैं और बंद भी कर सकते हैं ठीक है ना उसको रेगुलेट कर सकते हैं और डिस्ट्रिविशन वर्क और डिस्ट्रिविशन यानि क किस LOCATION में कहां पर पानी भेजना है न तो वह सब सारा DISTRIVACE Ну व्योर्क हम लोग क्या कर सकते हैं यहां से mendians कर सकते जैसे अगर मालो यह कोई चैनल जा रही है है न यह कोई एक गाउ है यह कोई है यह कोई गाउ है यह कोई गाउ है ठीक है तो अब ही माल लो यह को पानी नहीं देना है यह क्या कर सकते हैं यहां कुछ अपना इस तरह के का रहेगा कि यहां से इसका पानी का कर सकें और इस इस चैनल में इस कैनल में पानी अपना बंद हो जाए ठीक है ना तो यह हम लोग कर सकते हैं और distribution work हम लोग अच्छे से कर पाएंगे तो यह होता permanent channel जिसमें की सालों भर हमेसा पानी आता रहता है और जो कि एक permanent source से connected रहता है जहां से अपने को सालों भर पानी मिलता है irrigation के लिए तो इसके types होते हैं इसके दो types होते हैं ठीक है एक क्या होता है एक perennial Kennel और एक non-perennial Kennel है ना तो perennial Kennel क्या होता है देखिए परेनियल क्या होता है गेट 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 कंटिनियूस सप्लाइड फ्रॉम दा सूर्स थ्रू दे एर साल भर continuous सप्लाइब ने को मिलता है अगर जरूरत पड़े तो यह साल भर पानी सप्लाइब कर सकता है यह होता है इसा नहीं कि सिर्फ रेनी सिजन में सिर्फ मौन्सून के टाइम में उसमें पानी हमेशा बहता रहे बिल्कुल एक ही लिवल का उसको हम लोग बोल सकते हैं यह तो उस तरीके का रिवर से connected रहता है यह उसको भी लोग परेनीयल केनल बोल सकते हैं यह लिए ना यह कुछ महीनों के लिए इसमें क्या होता है अपने कोई इससे पानी का सप्लाइब यह कहा से आता है नोन पर रिवर से आता है यानि कि नाई नदी जिसमें कि जैसे मालों बारिस वी तो यह नदी भर गई तो यह भरी नदी से जो कैनल में पानी आएंगे हैंना तो उस टाइप को भोलेंगे नौन पर नियल कैनल यानि किसमें वह से के चाहलि US में तो यह तो यहां से हमने को क्या मिला इसको फानञे में तो हम लोगोंने इतना कुछ किलियर किया ठीक है है हो गया चलिए question number two के वर बढ़ते हैं हम लोग on rolling land irrigation का ही है ठीक है on rolling land the method of applying water is method of applying water यानि कि rolling land यानि कि ढालू वाले जगह में ढालू यानि कि slope जो slope type का जगह है जहां पर हम लोग farming करते हैं कि खेती करते हैं है ना वहां पर हम लोग किस तरीके के irrigation method से पानी हम लोग पानि हम लोग देंगे ठीक है पाणी प्रोवाइट करेंगे irrigation water लोग देंगे ठीक है यानि कि रिचवाट की बात हो रही है यहां पर है यह इस टाइप के slope वाले खेतों में लोग बोल सकते हैं कि इस कि हम लोग मैठाड से हम लोग इरिगेट करेंगे इसको ठीक है तो इरिगेशन का बहुत मैठाड होता है बहुत सारे मैठाड होता है हम लोग सारे पढ़ेंगे यहापे तो इसमें पर चेक फ्लडिंग दिया हुआ आपको हो सके पता हुआ या ना होगा free flooding दिया हुआ border flooding दिया हुआ फरो फ्लोडिंग फ्लोडिंग है ना तो यहाँ पर आंसर होगा free flooding यह ना rolling land पे free flooding ठीक है यह आप लोगों का answer हो गया लेकिन हम लोग यहाँ पर चारो देखेंगे चारो क्या होता है ताकि अपने को इस topic से कोई भी question आए हम अच्छे से इसको कर पाए ठीक है तो in free flooding method देखे क्या होता free flooding में ठीक है ditches are excavated in fields and water is allowed to flow through ditches तो यहां प्रिफ्लाड़िग में क्या होता है जैसे गड़ा खोर लिया गड़ा खोर लिया इस तरीके का इस तरीके का इना इधर slope है समझे लोगा इधर क्या है slope है ठीक है यहां पर पानी बह रहा है है ना ठीक है उपर से तो मतलब थोड़ा जैसे slope wise यह water flow करेगा है ना यह अपर slope से lower slope में पानी flow करेगा free flooding और इसको में लोगा control नहीं कर सकते हैं ठीक है ना तो ditches are excavated in field and water is allowed to flow through ditches also called wild flooding है ना इसको में लोग wild flooding बोलते हैं क्यों क्योंकि स्लोप में बहारे है यह इसको घंट करना इसको ब्लयक है यानस कि ब्र९ह समझ बना है ना तो वर्ड कि मिनिंग को अ the ditches no attempt is made to control the flow by means of levies levies means क्या होता है जो तटबंद इसको बोलते हैं हम लोग ठीक है ना यानि कि जैसे मालो ये छोटा सा खेटो खेटों की जो नाली है मट्टी की है ना ठीक है इसके बगल में थोड़ा ऊचा वाला सरक्रिस हो गया जो हम लोगों ने मट्टी से बनाया इसको हम लोग तटबंद बोलेंगे ठीक है लिवीज बोलेंगे ठीक है अभी मैं एक फोटो दिखाऊंगा आपको कुछ उसमें आपको मैं बता दूँगा लिवीज क्या होती पाटिक्लोर्ली वेर लेंडीज स्टीप है ना यह क्लोज ग्रोइंग क्रॉप्स के लिए सुटेवल है पैस्चर के लिए फिर ठीक है और जहां पर लेंड स्टीप है यानि कि ढालू है स्लूप वाला है ठीक है यूजड ऑन रोलिंग लेंड वेर अधर मैथड्स आर नोट चूटेवली एकक्सेप्टेड मतलब रोलिंग लेंड पे यह कि अधुद किया याता है तो आपने यहां यहां सेसे लिए मिला था फ्री फ्ले यूट्टिंग तो बॉटर फ्लड़िंग क्या होती है नियुक्त लेंद्ध होती है। कि इसमें क्या होता है यह एक चोटा सा पार्ट फील्ड का है यह लेंद्ध होती है 100 से 400 मिटर यह width कितनी होती है 10 to 20 मिटर यह सारे का width कितना है 10 to 20 मिटर करके है यह length है 100 से 200 मिटर तक ठीक है चलिए यह जो है यह अपना man channel है पानी का जहां से अपना man यहां से अगर माल लो हम लोगों ने pipe कुछ सप्लाई किया तो हम लोगों ने pipe pipe से पानी कहां दिया इस channel में दिया यहां आने के लिए राष्टा बना हुआ है पानी आने के लिए ठीक है तो इसमें क्या होता है देखे पढ़ लहते है फिर मैं example दिखांगो आप लोगो तो water is allowed to flow from the supply ditch into each strip है ना supply ditch यह हो गया यहां से इस strip में पानी आएगा ठीक है flow of water takes place from upper to lower end upper to lower end यहां से स्टार्ट होगा पानी इधर की और आएगा ठीक है lower end की और हैना थोड़ा सा इधर थोड़ा सा मतलब यह रहेगा slope कम रहेगा एना and infiltrates into the soil as it advances ठीक है एडवांस तो यह क्या होगा इधर से पानी इधर की और बढ़ता जाएगा और infiltrate करेगा soil में याने की जमीन की नीची आ जागा पानी याने की soil के द्वारा absorb कर लिया जाएगा पानी ठीक है जैसे कि यह बढ़ते जाएगा यह बढ़ते जाएगा आगे यह होगी अपना border flooding मैं एक image दिखा तूँ आपको इसके लिए कुछ practical image तो नहीं मिल पाया फिलाल तो यही है देखिए तो यह होगी अपना border flooding ठीक है यह अपना main channel है पानी का इसमें आया ठीक है इसमें आया है ना इसमें आया ठीक है यह होगी अपना border flooding चलिए आगे देखते हैं हम लोग चेक flooding क्या होती है similar to ordinary flooding except that water is controlled by surrounding the check area with low and flat levees ठीक है तो यह normal flooding जो होती है ना normal flooding के उसी के जैसा होता है ठीक है ना लेगिन इसमें क्या होता है इसमें इक difference होता है कि इसको आप लोग चेक लिखा यहां पर है वाड़ है ना तो इससे आप लोग समझो इसके definition को चेक यानिक इसको आप लोग क्या control कर सकते हो है ना तो similar to ordinary flooding ठीक है except that water is controlled by surrounding the check area with low and flat levees ठीक है यानि कि जैसे क्या है इसमें जो पानी बैते है ना जैसे यह हो गया ठीक है इसमें क्या होता है अगर महालो यह वाले चैनल को पानी निची है तो यहां से आप लोग क्या कर सकते हो मट्टी डाल सकते हो यहां पर है ना क्योंकि यह मतलब पानी जो होता है बहुत मतलब level कम रहता है ना मतलब आराम से बहुत कम पानी रहता है कम-कम पानी बैता है इसम इन निड में हैंना अगर आप लोगो जरूँद हो तो अब लोगों ने च्छोटा सा लिवीज बन गिया और इस वाले लाइन नहीं नहीं आएगे हैं तो यह होता है चेक व्लोडिंग थे कुल लूग देखि यहां इसने क्या हुआ है MATRI अटाल वा है यह यह पानी पानी जरुरत नहीं था तो यहाँ इसने बंद कर दिया अब यहाँ पार जरुरत मकसुस हो रहा है तो यहाँ पे इसने क्या किया गढ़ा कर दिया ठीक तो इस तरीके से चेक फ्लाडिंग के चेक फ्लाडिंग से क्या होता है इरिगेशन होता है ठीक है चलिए आगे बढ़ते हम लोग देखे चेक फ्लाडिंग क्या है similar to ordinary फ्लाडिंग except that water is controlled by surrounding the check area with low and flatly समझ गया suitable for close growing crops close growing crops के लिए suitable है यानी की पैडी धान ठीक है यानी की चावल जीसे बनते हैं आप लोगों पता होना चाहिए और जौवार ठीक है suitable for deep homogeneous loam clear soil with medium inflation rate both more and less permeable soil याना इस टाइप के flooding को हम लोग किस टाइप के conditions में अप्लाय करें यह भी दिया हुआ है ठीक है कि यह more और less permeable soil के लिए suitable है ठीक है यानी की permeable क्या बोलते हैं हम लोग किसको बोलते हैं जिससे कि अगर पानी जिससे कि अच्छे से पास कर सके वह गया पर्मीयबल है ना यानि कि अच्छे से अब्जॉर्ब हो सके ठीक है ग्राउंड में जा सके पानी अच्छे से बिल्कुल वह गया पर्मीयबल कम पर्मीयबल यानि कि थोड़ा कम रेट से अब्जॉर्ब होगा ग्राउंड में ते थे खे भी यह उच्ति वल है आ तो वह जिसमें मिडियम इन्फिल्ट्रेशन रेट के साथ clay soil में भी suitable है ठीक है deep homogeneous loam में भी suitable है ठीक है तो यह होगे अपना check flooding अब देखते हैं हम लोग furrow method है ना या फिर furrow irrigation इसको हम लोग बोलते हैं यह क्या होता है देखिए तो irrigated by series of long field channels called furrows यह ना irrigated by series of long narrow field channels called furrows ठीक है देखिए यह जो यह है यह है यह यह जो गड़े है जहापर पानी भरावा यह क्या हो गया यह furrow हो गया ठीक है इसको हम लोग furrow बोलेंगे ठीक है furrows dug in the land at regular interval यह खोदे जाते हैं जमीन पे regular intervals पे ठीक है उसके बाद वाला point क्या है two adjacent furrows in is infiltrates in the soil between it क्या बोला गया यहां पर यहां पर यह बोला गया है कि टू अडियसेंट furrows यानि कि यह और इसके ज़श्ट बाद वाला यह हो गया एडियसेंट ठीक है ना एक के ज़श्ट बाद वाला उसको हम लोग एडियसेंट बोलेंगे तो टू एडियसेंट furrows infiltrates यानि कि infiltrate करता है filtrate यानि कि इसके अंदर से पानी travel करता है है ना यानि कि इसको भीगाता एक तरह से दिखाया तो ठीक है ना in the soil between it इन दुनों के बीच में ये soil है तो इसको ये वाला और ये वाला ये दुनों furrow मिलकर इस वाले soil को भीगाएगा ठीक है ना ऐसे इसमें क्या होता है इरिगेशन होता है crops grown on the trees between furrows ना crops कहाँ पर grow करते हैं रिजेज में इसको में रिजेज बोलेंगे ये जो मट्टी है ना तो इसमें crops grow करते हैं मैं आपको इसका image दिखा दूं तो ये है आपका furrow irrigation कुछ इस तरीके से है ना देखिए ये पानी जा रहा है पानी जा रहा है य है ये crops हो रही है ठीक है और एक है में यह रहा फरो इरिगेशन आप्टर वाटर रिजड़ेट है ना पानी इसमें पानी प्रवाइट के जाने के बाद नहीं की एरिया इसको इरिगेशन इसमें हो गया है इसमें उसके बार देखोई कैसा दिखता है ठीक है यहां पर आप लगा सकते हो क्रॉप या फिर साइद एक में भी लगा सकते हो है ना लेकिन ऐसे दो में लगा जाते हैं सही रहता है ठीक है ना क्योंकि अगर आप इसमें एक में लगाओ तो यह थोड़ा और पतला हो जाएगा ठीक है ना तो इसके लिए मतलब और एक आपको फरो बनाना अब देखने वाली बाट यह है कि यह जो ईसफरो था यस वाले क्रॉब को पानी दे रहा था यह जो फरो होगा यह इस वाले crop को क्यों पानी देगा इसको तो इस वाले फरो से मिल गया है ना तो इसलिए हम लोगों ने एक लाइन पर दो दो लगा दिया है इधर वाले फरो से इसको मिल रहा है इधर वाले फरो से इसको मिल रहा है ठेक है तो यह अपना थोड़ा एडवांटेज हो गया है ना चलिए आगे बढ़ते है तो यह अपना question 3 the state of soil when plants fail to extract sufficient water for their requirement is देखिए यानि कि कौन सा state soil का कौन सा state उसी श्टेट को हम लोग क्या बोलेंगे हम लोग जब plant fail कर जाता है when plant fails to extract sufficient water है ना plant ज्यादा मतलब sufficient यानि कि जितना उसको चाहिए उतना पानी वो एक्स्ट्रेक्ट नहीं कर पाता है ठेक है ना या फिर maximum saturation point ultimate utilization point क्या होता है यह सब होता क्या है कुछ पाता नहीं अपने को है न तो यह सब पढ़ना जरूरी है ठेक है ना ताकि इस topics related कोई भी question आया आपका छूटे ना ठेक है ना चली देखते है पर्मानेंट विल्टिंग पॉइंट होता क्या है देखे पर्मानेंट विल्टिंग पॉइंट pwp भी इसको में बोल सकते हैं स्वाट फ़र्म में a moisture content at which the films of water around the soil particles are held so tightly that plant roots can't extract enough moisture at sufficiently rapid rate to satisfy transpiration requirement and thus results in wilting of plant ठीक है ना देखे यानि कि क्या होगा यह एक ऐसा moisture content है यह ऐसा moisture content है जहां पर जो पानी जो है ना पानी का फिल्प हम लोग बोल सकते हैं ठीक है ना जहां पर water जो है यह soil particles द्वारा क्या होता है बहुत tightly hold कि जाते हैं है ना यह ground है यह अपना soil particles है ठीक है यह क्या है अपना soil particles है ठीक है यहां क्या है अपना यहां plant का अपना root है यह अपना plant का root है तो यह blue वाला soil particle है यह क्या है यह green वाला है यह green वाला है water है ना तो यह green वाला जो है ना यानि कि water ठीक है water fill हम लोग बोल सकते हैं फिर water particles बोल सकते हम लोग ठीक है ना तो यह जो blue वाला है swell particle यह जो swell particle है इस water को बहुत अच्छे से मरला tightly hold करकर रखता है है ना यह जो blue वाला है यानि कि swell particle जो है soil particle क्या करता है यह water particle को ठीक है ना बहुत tightly hold करकर रखता है और यह जो plant root है इसको plant root capable नहीं है इसको extract करने के लिए यानि कि इतने tightly hold करता है सारे water molecules को कि यह जो plant है plant root है यह इस water molecules को extract नहीं कर पाते हैं मतलब इस level का यह रहता है पानी का मौस्चर ठीक है अगर सिंपल से बात है अगर यहां पर पानी मौस्चर ज्यादा रहेगा ठीक है ना तो एडिक्विट बहुत ज्यादा पानी होगा है ना तो यह रूट आराम से पानी ले लेगा लेकिन यह वो कंडिशन है यह वो पार्टिकुलर कंडिशन है यह प पानी के परत को उस पानी के पार्टिकल्स को बहुत टाइटली होल्ड करके रखा हुआ है और वह रूट है ना वह रूट एब्सॉर्ब नहीं कर पा रहा है वह पानी ठीक है ना यह बोला गया है यहां पर तो एक मॉश्चर कंटेंट एड़ फिल्म ओफ वाटर अराउंड द अनुशल्म चाहिए यह ने खरणा और क्या होता है विल्टिंग उप्लाट ओन इस तरह से विल्टिंग चैँंढ़ करने लगता है छाहिए जिसको अफोलिए बोलते यह इतो होगी अपना लेकिन क्सिम्म से एक पॉइंट है एक ओप्शन है और आप्शन अप्शम नमलर ऋ होता है हम दोग देखते हैं, maximum saturation point, total content of soil when all pores of soil are filled with water, है ना, total water content of soil, है ना, उस पार्टिकुलर जगह के, है ना, एक पार्टिकुलर सोयल में, ठीक है, कितने water content है, ठीक है, है ना, एक पार्टिकुलर quantity of soil में कितने water content है, किस condition में, जब सारे pores, जो है, है, soil के सारे pores water के द्वारा field है, उस condition में हम लोग क्या करेंगे, देखेंगे, कि उस soil के द्वारा कितने, उस soil में कितना total water content है, है ना, ठीक है, जब सारे pores filled है water से, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, maximum saturation point, ठीक है, एक क्या है, ultimate wilting point, ultimate wilting point करके, एक, एक definition है, इसको हम लोग देखते क्या होता है, point after which, plant is not able to extract any water from the soil, and gets completely wilted, and finally dies, ठीक है, यह, यानि यह ultimate wilting point, वो condition है, है ना, एक ऐसा point है, जिसके बाद, जो plant है ना, plant root है न, एक single drop भी, water droplet नहीं, extract कर पाता है, soil से, ठीक है, ना, soil से, एक single droplet भी, extract नहीं कर पाता है, ठीक है ना, और उसके बाद क्या होता है, completely wilted होयाता है, पूरी तरह से कमजोर होयाता है, यह plant, ठीक है ना, और finally मर जाता है, यह plant, ठीक है, इसको हम लोग क्या बोलेंगे, ultimate wilting point, यह ना, इसको हम लोग लेंगे, ultimate wilting point, ultimate, final position, ठीक है, field capacity, field capacity क्या होती है, ठीक है, field capacity क्या होती है, ultimate utilization point, maximum utilization point, field capacity करके टर्म है, तो field capacity भी हम लोग देखते है, maximum amount of water, which can be held by a soil, against gravity, ठीक है, तो, जो gravity है, gravitational force, अच्छा, पानी नीचे जाता है, ठीक है, इन filter होता है, ग्राउंड में, क्यों होता है, क्योंकि ग्रेविटेशनल पूल एक्ट कर रहा है, यह ना, वो खीजा चला याता है, ग्रेविटेशनल पूल की और, याने कि, gravitational pull, main source का है, core of the earth, ठीक है, इसलिए वो downward पानी जात होता है, ठीक है, अब देखिए, होता क्या है, तो, होता क्या है, field capacity क्या होता है, maximum amount of water which can be held by soil against gravity, तो, soil जो hold करकर रखता है, पानी को, जो यह जमीन अपना, जमीन के नीचे अपना क्या है, water है, ठीक है ना, वोटर है कुछ, तो, soil ने इस water को hold करकर रखा हुआ है, यह ना, तो, इस soil का, इस water का maximum capacity, है ना, maximum amount इस water का, जो की, इस soil ने hold करकर रखा हुआ है, gravity के खिलाब जाकर, है ना, इसको नोगों क्या बोलेंगे है, field capacity, वो इस field का capacity हो गया, ठीक है, यानि कि, maximum amount of water which can be held by soil against gravity, is called, field capacity, ठीक है, तो, यह अपना field capacity हो गया, ठीक है, उसके बाद एक point है, it is the ultimate limit of capillary water, sorry, upper limit of capillary water, और monster content available to the plant, plant root, है ना, यानि कि, यह वो monster content है, जो की, plant root के लिए available है, या फिर इसको मुलग बोल सकते है, capillary water का upper limit, ठीक है, तो यह अपना question number 3 खता हम हो गया, question number 4 में देखते हैं क्या है, sprinkler irrigation system is suitable when, देखिए, एक sprinkler irrigation system भी होता है, है ना, sprinkler irrigation, ठीक है, तो यह किस type के जगों में suitable है, land gradient in steep, है ना, देखिए, तो यह land gradient is steep, किस type में, जब land gradient जो है, यानि कि, जमीन का condition क्या है, steep है, जब slope वाला है, है ना, slope वाले जगों में भी sprinkler हम लोग use करते हैं, sprinkler irrigation, ठीक है, देखिए, water applied in form of spray, sprinkler irrigation में होता है, spray के form में, आप लोगों ने देखा होगा बहुत जब पे, spray के form में water हम लोग इसमें apply करते हैं, ठीक है ना, as in ordinary rain, जैसे कि यह ordinary rain में होती है, जूसरा point क्या है, used especially by cultivators of tea, coffee and vegetables, है ना, tea, coffee और vegetables, vegetables की जो खेती करते हैं, उन सारे farmers के लिए, यह बहुत ही उपयोगी है, वो लोग इसको use करते हैं, ठीक है ना, not in rice, jute and similar crops, है ना, rice में यह use नहीं होता है, jute में भी use नहीं होता है, क्योंकि jute और rice है, यह क्या है, बहुत नजदिक नजदिक इसके plants लगा जाते हैं, और sprinkler irrigation हम लोग इसमें use नहीं करते हैं, क्योंकि इसके जो plants भी होते हैं, वो क्या होते हैं, एक तरह से, मतलब यह root तक पहुचेगा नहीं हम लोग, sprinkler पानी छिटिकाओ करेंगे तो, ठीक है ना, और यह इतने नजदिक इसके roots ह होते हैं, कि sweetable क्या होता है, flooding ही, flooding irrigation ही, flood irrigation ही, या पिछे की irrigation ही, इसके लिए sweetable होता है, ठीक है, used for all soils except very heavy soil with very low infiltration rate है ना, ठीक है, ऐसा soil, जो कि बहुत heavy soil है, heavy soil के category में आता है, और infiltration rate बहुत low है, ठीक है, उस type के soils में, इसको हम लोग use नहीं करते हैं, क्योंकि sprinkler से हम लोग बहुत ही, एक तरह से बहुत ही कम पानी, जिसमें हम लोग क्या करते हैं, अप्लाइ करते हैं, ठीक है ना, तो बहुत कम पानी है, यानि कि ये, अगर infiltration rate slow है, यानि कि ये पानी बहुत जल्दी नहीं पहुँच पाएगा, नीचे तक, है ना, जैमिन क से सर्फिस पर गया, वो तुरंत स्वाइल के नीचे चला गया, ठीक है ना, इस टाइप के स्वाइल में यूज होता है, जैसे रूट यहां तक है, ठीक है ना, तो पानी को इस उपर वाले सर्फिस से यहां तक आने में, जो भी लॉसस होते हैं, यानि कुछ ये वोपरेट ह हो गया, हैना, कुछ ही तर उदर चला गया, तो यह सब नहीं होता है, बहुत, इसमें क्या होता है, इसमें यह जीज से अपने को छुटकारा मिल जाता है, हैना, सूट्स, अंडिलेटिंग टोफोग्राफी, एंड हैंस, लेंड लेवलिंग, लेवलिंग इस नोट निसेसरी हैना, उबढ़ खाबड वाले जगहों पर, अगर हम लोकली वोले तो, हैना, उबढ़ खाबड वाले जगहों पर ये बहुत ही suitable है, ठीक है, क्योंकि यह हम लोग पř्रिंकलर से हम लोग पत्तों की उपर हम लोग पानी देते हैं, ठीक हैना, एक तरTIN तर है, मतलब उपर कि इसमें भिगा देता है ठीक है ना चाहे वो ऐसा जमीन रहे यहां एचार है नखड़ा उबर काबट रहे तो चलेगा ठीक है नब जरुड़ी नहीं कि जमीन पूरा प्लेन ओ लेंड फ्लेन हो ठीक है न फार्मर का लेंड तो फूर लगा हुआ है पता नहीं चल रहा है यह रहा है यह हो गया इस्प्रिंख्लर इरिगेशन इसके कुछ एडवन्टेज़ है तो वह देख लेते हैं यूनिफॉर्म एप्लिकेशन ओफ वाटर यह ना यह सबसे बड़ा एडवन्टेज है कि यह यूनिफॉर्म एप्लाइ करता है वोटर है ना ह लेंड अविलिबिलिटी फॉर क्रॉप्स एज नो रिक्वार्मेंट फॉर बोर्डर से जैनल सिधा बात है यह अपका यह आपका फिल्ड है अगर आप लोग फरूर इरिगेशन करते यह दूसरा इरिगेशन करते तो होसा कि यहां पर आपको क्या पानी के लिए रास्था कर सकते हो आराम से तो जगह का बर्बादी बच जाता है मोर लेंड अविलिबिल्टी होयाता है क्रॉप्स के लिए अप्लिकेशन इफेक्टी पॉसिबल एप्लिकेशन अन्डर अंडर वाइडलीग कंडिशन है हाइ टेम्धार वोटर डिस्टिबिशन अंडवाटर एप्लिकेशन इफिसंच आर् लो है ंडर वाइडली कंडिशन ठीक न यान ला Yi तो या婆ण है फिर ऊप्सटे पर ठीन्हें जहां पर थोड़े गढमी यां पर गर्म में की दिन जो है और आपर आपिन जडाय शुरत करता है रहता है तो अगर और कहीं आप लोग यह यह स्प्रिंक्लर इरिगेशन का यूज करोगे तो इसमें क्या होगा पानी जैसे ही उपर सर्फेस में आएगा स्वाल सर्फेस में या फिर पत्तों में यह क्या हो जाएगा मतलब इवोपरेट कर जाएगा ठीक है तो इसमें अपने को लॉस होगा और इसमें कम मिलेगा प्ल outfits को इफ सलायन वाट्र इट कैन कॉज लीफ बर्न इन में निक्रॉपस ठीक is costly to install operate maintain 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 करने में operate करने में ठीक है न बहुत ही costly थोड़ा cost ज्यादा पड़ता है ठीक है न इंस्टॉल करने में operate करने में और maintain करने में need continuous supply of power for operating system electricity भी इसको हमेशा चाहिए या फिर दूसरा आपके पास तो इसको जन्रोटर जन्रोटर से अगर आप इसको बेजली प्रवाइट कर रहे हो तो वह आपको हमेशा इसमें continuous देना पड़ेगा यह अपना हो गया ठीक है चिए चैक है निसकते है ओफ टैंसी य॥क अफिरी मीन hydrated मसेखो पर देखा वह पूरान पार इतनی इं тол contradiction है उसका मतलब क्या गया उसका मतलब यह नो पर तो इंटिवेबल कुमांडेड एरिया टू वी इरिगेट़ एन्वनी कि यानि की केल्टीवेबल कमांडेड एरिया जो की हम लोग एन्वली इरिगेट करते हैं जिसका हम लोग सालो भर में सिचाई करते हैं वह कल्टीवेबल कमांडेड एरिया होता क्या है यह हम लोग यहां पर जनना अपने को यह बहुत जोरुरी है तेक है न क्योंकि इरिगेशन में कुछी टॉपिक्स हैं अगर हम लोग वह अच्छे से कर लेंगे ना तो एक भी कोश्चन नह तो सबसे पहले देखते हैं कमांडेड एरिया क्मांडेड एरिया क्या होता है कमांडेड यानि की इरिगेटेड ठीक है यहां हम लोग इरिगेशन एंजिनेरिंग में कमांडेड को हम लोग इस और इरिगेड को हम लोग कमांडेड के नाम से जानेंगे ठीक है ना जो एरिय या इरिगेटटिड हुआ यानि कि जिसमें हम लोगों ने सिचाई किया उसको रहेंगे एरिया तो कमांडिड अधिया क्या होता है इस दिदिद एरिया विच गैन बी इरिडिडड बाया कनाल सिस्टम ठीक है ना यानि कि वो एरिया है जो कि हम लोगूर इरिड़ कर सकते हैं जिसपर हम लोग सिचाई कर सकते हैं कनाल सिस्टम का यूज करके है ना वो हो गया अपना कमांडेड एरिया ठीक है ना सिम्पल सा डेपिनेशन है इडिज़ दाड इडिज़ दिफाइंड अज एरिया विच गें बी इरिगेटेड और कमांडेड बाया कैनाल सिस्टम ठीक है ना यह हो गया अपना कमांडेड एरिया अब देखते हैं ग्रोस कमांडेड एरिया ठीक है तो ग्रोस कमांडेड एरिया क्या होता है टोटल एरिया विच गें बी इरिगेटेड बाया कैनल सिस्टम सच देट unlimited quantity of water is available है ना gross से पता चलता है आपने को total ठीक है commanded यानि की irrigated यानि की total irrigated area एक तरह से ठीक है ना तो ये total area है जो की irrigate किया जाता है एक canal system के द्वारा है ना और water quantity क्या है unlimited है ठीक है बस इतना याद रखो अब लोग तो gross commanded area क्या है total area which can be irrigated by a canal system such that unlimited quantity of water is available इसके दूसरे point को देखते हैं हम लोग includes cultural and unculturable area ठीक है ना cultural एक नियाट अर्म आ गया unculturable एक नियाट अर्म आ गया तो होता क्या ये देखिए cultural commanded area cultural commanded area cultural means क्या होता है cultivable याना cultural यानि की cultivable जिस पे हम लोग cultivate कर सके जिस area को cultivate कर सके जहां हम लोग खेती कर सके उस area को हम लोग cultural irrigation engineering में हो कि नाम से जानेंगे हालंकि इसका meaning क्या हो था cultivable जहां पर हम क्ल्टि वेट खेती कर सकें cultivation कर सके ठीक है उसको हम लोग qART घेती कर सके और इसको इना कर सके तो वो गया cultural cultural commanded area है ना ठीक है CCA it is that portion of gross irrigated area which is cultural सिधा बात है यह ना यानि कि gross commanded area का वो portion यानि कि gross commanded area यानि कि total irrigated area या फिर gross irrigated area ठीक है ना तो gross irrigated area का वो portion जो की cultureble हो यानि कि जो की cultivable हो जहां पर लोग सेकिये ठीक है एना टेक जहां तक हम थे कीया है फुरे area में तो क method कमांड़रिया क्या हो गया है वो particular एरिया जहां पर हम लोग खेति कर सके है वो हो गया अपना क्या cultural commanded area ठीक है cultural commanded area CCA तो CCA हो गया क्या यह अगर हम unculturable area ठीक है ना जो unculturable area है जहां पर हम लोग खेती नहीं कर सकते हैं ठीक है और जो कि gross commanded area के अंदर में आता है उसको हम लोग मैनस कर देंगे तो क्या निकल जाएगा अपना cultural commanded area ठीक है base period क्या होता है देखिए base period आप लोगों ने पढ़ा होगा है ना पहले भी चलिए तो base period का होता है it is the total time between first watering done for the preparation of land for showing of crop crop लगाने के लिए ठीक है ना जो हम लोग लेंड प्रिपेर करते हैं उस time जो हम लोग पानी इसमें देते हैं लेंड में वो हो गया first watering उसको बोलेंगे ठीक है ना और जो भी फसल है उसको हम लोग फसल को harvest करने से पहले उसको फसल काटने से पहले जो हम लोग last water हम लोगोंने दिया है उससे last irrigation किया है हम लोगोंने ठीक है उन धोनों के बीच के distance को हम लोग बोलेंगे उन कितने time duration को बोलेंगे हम लोग total time taken को बोलेंगे base period ठीक है न यह होगया base period क्रोप पिरिए डेक हो गया total time between sewing and harvesting crop हम लोगोंने लगा द in the field और इसलिए crop period को हम लोग बोल सकते हैं यह वो time है जब तक एक particular plant एक particular crop जो है field पर रहता है ठीक है ना यह हो गया crop period ठीक है तो यहाँ पर अपने को क्या मिलता है क्रॉप परियर्ड जो है कि slightly more than the base period ठीक है ना बट टेकन सेम फॉर कैलकुलेशन पर्सन है ना पपस ठीक है क्रॉप पिरियर्ड जो है क्या होता है थोड़ा सा अधीक होता है बेस पिरियर्ड से ठीक है और यहने कि क्या कैसे देखिए कि बेस पिरियर्ड क्या होता है वाटरिंग हम लोगों ने किया था जब प्रिपिर कर रहते हम लोग बीज डालने के लिए या फिर कुछ क्रॉप लागाने के लिए ठीक है ना और लाश्ट वाटरिंग किया हम लोगों ने तो यह बात आप लोगों को मानना पड़ेगा कि लाश्ट वाटरिंग जो है लाश्ट वाटरिंग के बाद हम लोग करीब समझ लो मुझे तो मतलब क्लियर लाश्टवाटरिंग कैया उसके बाद तो फसल बड़ा होया आता है ना उसमें जैसे वीट ले लो ठीक है तो उसमें गेहु भी आयाते हैं तो वो फिर पकने लगता है ठीक है ना तो लाश्ट वाटरिंग के करीब एक महने बाद हम लोग समझे लो एक्जामपल बता रहा हूँ लेकिन हो सायद इसी असपास होगा ठाटा इसका ठीक है ना तो एक महने बाद हम लोग फसल काटते हैं ठीक है यहां तक रहा जब तक harvest ना किये हो है ना तो यह है last watering यह छोटा है और यह crop period अपना बड़ा है तो crop period इसलिए अपना थोड़ा बड़ा होता है ठीक है ना किस से base period से लेकिन हम लोग calculation के लिए इसको equal लेते हैं तो यह रहा कुछ अपना irrigation का हम लोग ने 5 questions किया और time बहुत जा topics हैं जो हम लोगों ने पढ़ा इस topics से कोई भी question आएगा तो हम लोग इसको आराम से कर सकते हैं यानि कि एक तरह से समझे लोग आप लोगों 15-20 questions पढ़ा ठीक है ना इस 5 questions में 15-20 questions चुपा हुआ है ठीक है ना तो जितना पढ़ेंगे बिल्कुल अच्छे से पढ़ेंगे तो यह motive के साथ हम लोगों ने आज का lecture खतम किया और आगे भी करते रहेंगे ठीक है तो यह जो classes है यह आप लोग बिल्कुल मिन्स मत करना बहुत important है कोई भी exams के लिए engineering के civil engineering के कोई भी exams के लिए बहुत important है ठीक है तो thank you और सबसे जरूरी बात यह है कि आप लोग मतलब थ सेयर कीजी वीडियो को ठीक है ना लाइक कमेंट्स किया कीजिए ताकि मुझे थोड़ा feedback मिले अच्छा कि हां मुझे responses मिले और मैं आगे थोड़ा अच्छे से काम करूँ आप लोग के लिए ठीक है अगर response नहीं आगा तो फिर मज़ा बिनी आता है और यही कारण है कि मैंन मतलब एक note से अच्छे से बताया आते हैं और अभी objective के लिए भी classes इस्टार्ट हो चुके है ठेक है thank you have a good day अगले lecture में हम लोग फिराएंगे साथ में